हे गाइस, क्या हालचाल आप सबके। My name is GV Singh, एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हूं और आज हम लगभग कंप्लीट कर रहे हैं अपना बायो को, ऑलमोस्ट कंप्लीशन की तरफ है। अब हम शुरू करने वाले हैं आई के बारे में। वैसे तो आई का जो पोर्शन है ये फिजिक्स का पोर्शन है, वहां हमें पढ़ना चाहिए, बट स्टिल क्योंकि कुछ लोग ये ना बोल दें कि यहाँ पे बायो कंप्लीट नहीं हुई है, तो मैं आपको जो भी करवा रहा हूँ कंप्लीट करवा रहा हूँ अपनी तरफ से। तो आइए बायो के अंदर भी देखते हैं कि ये ह्यूमन आई के अंदर क्या-क्या होता है। आप देखिए कि आप, ये आपकी आंख है, ठीक है, भैंस की आंख नहीं है, ये आपकी आंख है। अब आपकी आंख में क्या-क्या भाग होते हैं वो समझते हैं। पहले तो इसके अंदर आपको समझने की जरूरत है, तीन तरह की लेयर है आंख में। सबसे जो नीचे की लेयर है इसको बोलते हैं रेटिना। इसी के ऊपर क्या है, सारी की सारी इमेज बनती है जो भी आप चीज को देखते हैं। दूसरा बीच में इसके हो गया कोरोइड, और सबसे बाहर वाली ये जो व्हाइट कलर की है ये होगी स्क्लेरा। आप देखिए आपकी आंख को अभी देखिएगा, आगे का बीच का वो अंडा जो है ना ब्लैक कलर का, उसको छोड़ दीजिए, बाकी का आपको देखेंगे तो क्या दिख रहा है, व्हाइट दिख रहा है। इसी को क्या बोलते हैं, स्क्लेरा बोलते हैं, ठीक है दोस्त। अब देखिए ऐसे ही ये व्हाइट कलर का स्क्लेरा है, लेकिन आप बिल्कुल जो आपकी आंख आगे से है, क्या यहां पे भी व्हाइट है? जी नहीं, ये व्हाइट नहीं है। इसको क्या बोलेंगे, यहां आगे जो है आपको दिखाई दे रहा है अंडा सा, ये जो ब्लैक कलर का, इसका सबसे बाहर वाला भाग जो होता है उसको क्या बोलते हैं हम, कॉर्निया बोलते हैं। और ये जो व्हाइट वाला पूरे का पूरा बॉल है हमारी आंख की, उसको क्या बोलते हैं, स्क्लेरा बोलते हैं। यहां से आपको कोई कंफ्यूजन I hope की नहीं होगी। अब होता क्या है यहाँ पे, ह्यूमन आई एक ऐसा ऑर्गन है जो कि रिएक्ट करता है लाइट की तरफ, और यहां पे क्या होता है <clears throat> कि 10 मिलियन भी से भी ज्यादा कलर्स को हमारी आंख जो है वो डिफरेंशिएट कर सकती है। आई जो है ना, that is composed of anterior segment and posterior segment. Anterior और पोस्टीरियर, देखिए ये पोस्टीरियर सेगमेंट हो गया, फिर ये जो है बाहर की तरफ का ये एंटीरियर सेगमेंट हो गया, ये होता है फील्ड एक्वियस ह्यूमर से, फिर बाकी वो जो है वो तो यहाँ पे आप देखिए कि मसल्स होती हैं, ये सब मैं बताऊंगा अभी कि ये क्या चीज होती है। आप देखिए the cornea is transparent and more curved. देखो कॉर्निया जो होता है ना, ये एक कर्व बहुत ज्यादा इसके अंदर बना होता है। कर्व का मतलब इस तरह का सी टाइप ज्यादा बना होता है, और ये ट्रांसपेरेंट होता है, ये आपको ऐसे नहीं दिखेगा, इसकी थ्रू ही लाइट अंदर जाती है दोस्त। ऐसे ही आप देखिए कि the cornea is transparent and more curved, फिर comprised of vitreous, retina, choroid and outer white shell called the sclera. तो ये सब तो मैंने आपको बता ही दिया है अपनी भाषा में कि कोरोइड क्या है, स्क्लेरा क्या है, ये वही चीजें बताई हैं। The eyes is made up of three layers या थ-, अ, थ्री कोट्स बोल लीजिए। आउटर मोस्ट लेयर को हम बोलते हैं fibron, fibrous tunic and is composed of cornea and sclera. तो वो हम देख ही रहे हैं, ये पूरा स्क्लेरा हो गया, आगे ये जो है ये कॉर्निया हो गई, आउटर मोस्ट लेयर होगी। जो इनर मोस्ट लेयर होती है वो रेटिना होती है, which gets its oxygenation from the blood vessels of the choroid and retinal vessels. तो पूछ लिया जा सकता है कि रेटिना को अपनी ऑक्सीजनेशन कहां से मिलती है, तो आप बोलेंगे blood vessels of choroid and retinal vessels से इसको मिलती है अपनी ऑक्सीजनेशन की प्रोसेस। अब आगे देखते हैं, स्क्लेरा के अंदर अगर थोड़ा सा कोई पूछ ले तो आप बोल सकते हैं कि ये टफ और थिक वाइट शीट होती है जो कि हमारी आंख को बचा के रखती है। ये जो पूरा वाइट अंडा सा है इसकी बात हो रही है। फिर यहाँ पे क्या एक पिक्चर में आता है कंजक्टिविटा। देखिए कंजक्टिवा जो है, एक्टिवा से याद रखना है, conjunctiva, it is a thin transparent membrane that is spread across the sclera. Sclera के चारों तरफ एक ये जो मेम्ब्रेन है कंजक्टिवा की, ये बनी होती है, ट्रांसपेरेंट कलर की ये मेम्ब्रेन होती है। ये करती क्या है, ये आपकी पूरी की पूरी आंख को ना थोड़ा सा गीलापन रखेगी, उसके अंदर मॉइस्ट रखेगी, और जो भी उसके अंदर देखिए दिक्कतें आ रही हैं, कोई डस्ट वगैरह आ रही है, उसको रिमूव कर देगी। और साथ में क्या करेगी, कुछ म्यूकस और टीयर्स भी बनाती है। आपको जो आंसू आते हैं वो भी ये स्क्लेरा के चारों तरफ बनते हैं। फिर कॉर्निया जो होता है that is, uh, transparent layer of skin and is spread over the pupil and the iris. तो आप देखिए कि ये जो कॉर्निया है ये प्यूपिल और आइरिस के आसपास ही उसको प्रोटेक्ट कर रहा है एक तरह से। अब देखिए आइरिस जो कॉर्निया है ना, इसका मेन काम कोई पूछ ले तो क्या होता है, तो आप बोलेंगे refract the light that enters the eye. Cornea का ये काम होता है, लाइट की रिफ्लेक्श-, रिफ्रैक्शन करना। जैसे ही आपकी आंख पे आई रोशनी तो उसको ये रिफ्रैक्ट करेगा ताकि इमेज को बनाया जा सके, तो वही कॉर्निया का काम है। फिर आइरिस जो होता है ये क्या है, कलर्ड होता है। यहाँ पे देख लेते हैं, ये, ये दिख रहा है आपको, ये, ये आइरिस है। आप ध्यान से देखेंगे अगर शीशे में अपनी आंख तो आपको ये, अ, यूं यूं रेशे वाली एक जगह दिखाई देगी अपनी आंख में। वही रेशे वाली जगह क्या होती है, ऐसा लगता है ना कि यूं पंख से यूं यूं फैले हुए हैं, तो वही जो रेशे वाली जगह उसको क्या बोलते हैं हम, आइरिस बोलते हैं। ठीक है दोस्त, आइरिस जो होता है वो कलर्ड होता है और pigmented part of the eye है। ये करता क्या है, it controls the amount of light that enters the eye by changing the size of the pupil. तो ये साइज ऑफ प्यूपिल को जो है चेंज करके हमारे आंख में जितनी रिक्वायर्ड रोशनी उतनी ही भेजता है। जैसे कि मैं एग्जांपल के तौर पे आपको बताता हूं, आप कभी भी सिनेमा हॉल में जाएंगे तो बाहर बहुत तेज रोशनी है और अंदर जैसे ही थिएटर के अंदर जाएंगे आपको एक कुर्सी नहीं दिखाई देगी। या फिर इसका और एक एग्जांपल बताता हूं, आप कभी धूप से एकदम, अ, घर के अंदर आइएगा तो आपको अंधेरा अंधेरा दिखाई देने लगेगा। वो किस लिए होता है, वो इसीलिए होता है क्योंकि जब आप धूप के अंदर जा रहे हैं तो आईज के अंदर ये जो प्यूपिल है ना, प्यूपिल एकदम छोटा हो जाता है। छोटा हो जाता है, क्यों प्यूपिल छोटा हो जाता है, देखिए, क्योंकि आप देखो अगर प्यूपिल <clears throat> एक हो गया ये प्यूपिल बड़ा, एक हो गया छोटा, अगर तो बाहर रोशनी बहुत ज्यादा है तो आपको पता है कि आपको तो इमेज बनाने के लिए थोड़ी सी जितनी रिक्वायर्ड है उतनी रोशनी चाहिए, तो क्या मुझे इतनी रोशनी अपनी आंख में घुसानी चाहिए? नहीं, एकदम ग्लेयर लगेगी। तो यहाँ पे प्यूपिल अपने आप को छोटा कर लेगा और जितनी रिक्वायर्ड है उतनी ही जाएगी रोशनी और अंदर फिर इमेज बन जाएगी किसी भी चीज की। लेकिन जैसे ही आप देखिए कि घर के अंदर आएंगे, ये तो सनलाइट थी, घर के अंदर आएंगे तो क्या होगा, यहाँ पे रोशनी कम है क्योंकि बाहर तो ज्यादा थी, तो ये रोशनी कम है तो क्या होगा, ये आपको ज-, जितनी देर में ये बड़ा होगा ना प्यूपिल, जितनी देर में इसको बड़ा होना है उतनी देर तक ना आपको ब्लैक ब्लैक सा दिखाई देगी, आपको साफ सुथरा अंदर नहीं दिखाई देगा। फिर जैसे ही ये बड़ा हो जाएगा तब आपको उसके अंदर और रोशनी एंटर करेगी, ज्यादा तरफ से रोशनी एंटर कर सकते हैं। फिर क्या होगा, आपको ज्यादा थोड़ा सा क्लियर दिखना शुरू हो जाएगा। ये इसका आइरिस का काम हो गया। फिर प्यूपिल जो होता है, it is small opening located at the middle of the iris, it allows the light to come in. Pupil जो है यहाँ पे देख लेते हैं कि कहाँ है। ये जो आपको दिखाई दे रहा है, ये आपको दिख रहा है जो, ये जो है ये प्यूपिल है, ठीक है दोस्त। ये जो व्हाइट कलर का है ये प्यूपिल है। और आप देखिए कि ये जो आगे देखेंगे आप तो ये लेंस है। लेंस आपका जो होता है ना, इसको पकड़ा किसने होता है, ये जो मसल्स दिख रही हैं, इनको जो मसल्स है ना, इनको सस्पेंसरी लिगामेंट्स बोलते हैं या सिलियरी बॉडी भी बोल देते हैं। यहाँ पे ये जो मसल्स हैं, अगर जैसे जैसे व्यक्ति को बुढ़ापा आता है तो ये वीकन होनी शुरू हो जाती है, जिससे कि आपका लेंस हिलना शुरू हो जाएगा। ये ढीली हो जाएगी, ये ढीली हो जाएगी, तो आपका लेंस हिलना शुरू हो जाएगा, इसीलिए आपको चश्मा भी लग जाता है। फिर लेंस है क्या, एक ट्रांसपेरेंट स्ट्रक्चर है inside the eye that focuses light rays on the retina. तो लेंस का काम क्या है कि जो भी लाइट आ रही है उसको यहाँ पे रेटिना पे छापे और यहाँ पे फिर उसकी इमेज बनेगी, जो कि उल्टी बनती है। रेटिना पे कभी भी सीधी इमेज नहीं बनती, यूँ उल्टी बनेगी। यानी कि रेटिना यही दिखाएगा कि सामने वाला जो है वो उल्टा ऐसे बना हुआ है, है ना। लेकिन ये ब्रेन के अंदर जाके अगेन चेंज हो जाती है और आपका ब्रेन आपको सही ही इमेज बताता है, वो उल्टी नहीं बताता है। ठीक है दोस्त, I hope कि आपको ये चीज समझ आई होगी। हाँ, retina is light sensitive tissue. तो रेटिना कहाँ पे है? आ, ये रहा, ठीक है। ये पूरे के पूरे इस पे रिसेप्टर्स होते हैं पूरे के पूरा, तो जितनी भी लाइट आएगी उन रिसेप्टर्स पे गिरेगी जहां पे इसकी इमेज बनती है, उस जिस भी चीज को आप देख रहे हो उसकी, ठीक है। ये जो है लाइट सेंसिटिव टिश्यू है that lines the back of the eye, it contains millions of photo receptors. बहुत सारे फोटो रिसेप्टर इसके ऊपर बने होते हैं। ये किस चीज के होते हैं? ये राड्स और कॉन्स कह सकते हो इन फोटो रिसेप्टर्स को। ये क्या करते हैं? ये करते हैं डिटेक्ट करते हैं डिम एंड कलर्ड लाइट्स को और उसको कन्वर्ट कर देते हैं लाइट रेज को किसमें? इलेक्ट्रिकल इंपल्सेस में। अब क्योंकि मैंने क्या बताया कि आपके अंदर जितने भी नर्वस सिस्टम है, नर्व्स का बहुत बड़ा रोल है। ये जितनी भी चीज है, देखो लाइट्स आई और रेटिना पे इमेज बनी, पर कितनी भी इमेज बनती रहे रेटिना पे, वो तब तक सक्सेसफुल नहीं है, तब तक आपको समझ नहीं आएगी वो इमेज, आप तब तक इमेजिन नहीं कर पाएंगे जब तक कि यहां पे जो वेस्टिबुलर नर्व्स होती हैं या ऑप्टिक नर्व्स होती है ना, जब तक कि वो सारी की सारी इंफॉर्मेशन को इंपल्स में क्रिएट करके आपके ब्रेन तक ना पहुंचाए। तो ये तारें लगी हुई हैं, ये सारी इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करके आपके ब्रेन तक पहुंचाएगी और ब्रेन फिर उसको डिटेक्ट करके समझ जाएगा कि अच्छा ये तो हाथी है, ये घोड़ा है, क्योंकि ब्रेन ने पहले उसको देखा होता है। नहीं देखा होता तो वो उसकी लाइब्रेरी बना लेता है दिमाग में। ठीक है भाई? और इसमें कौन सी इमेज बनती है? ये रियल एंड इन्वर्टेड बनती है, असली इमेज बनती है, लेकिन उल्टी बनती है। यानी कि अगर आप ऐसी किसी चीज को देख रहे हो, ऐसी किसी चीज को, तो वो उसकी इमेज ऐसी बनेगी, नीचे की तरफ बनेगी, ठीक है, ये यूँ नीचे की तरफ ऐसे बनेगी। लेकिन ब्रेन के अंदर जब वो इंफॉर्मेशन जाएगी तो ब्रेन उसको वापस से सीधा कर देगा, तो आपको सीधी ही दिखाई देगी वो, ठीक है। ऐसे ही देखिए आप जो रॉड्स होते हैं ये हाईली सेंसिटिव होते हैं डिम लाइट में, जैसे कि उल्लुओं की आंख जो होती है वो रॉड से ही बनी होती है, कंटेन्स रॉड्स ओनली। ऐसी जो कॉन्स हैं, कॉन्स होते हैं सेंसिटिव टू ब्राइट लाइट, तो ये ब्राइट लाइट को सेंसिटिव होते हैं कॉन्स। जैसे कि हैंस हैं, तो मुर्गियां हैं, उनकी आंखों के अंदर केवल और केवल कॉन्स होते हैं, तो इसीलिए आप देखिए कि सुबह उठते ही क्योंकि ब्राइट लाइट होती है उनकी आंखों में एकदम से चमक आती है तो वो बांग देना शुरू कर देती हैं। फिर नेक्स्ट है एक्वियस ह्यूमर। एक्वियस ह्यूमर क्या है? एक वाटरी फ्लूइड है जो कि प्रेजेंट होता है area between the lens and the cornea. It is responsible for the nourishment of both the lens and the cornea. आप देखिए यहां पे आ, ये हमारा है एक्वियस ह्यूमर ना, तो विट्रियस ह्यूमर तो इधर होता है, एक्वियस आंखों के आगे ही होता है, ये रहा, ठीक है, ये ये रहा, आपको ये दिख रहा है, ये आगे पानी पानी सा, ये बेसिकली किस में हेल्प कर रहा है? ये नरिशमेंट में हेल्प कर रहा है बोथ लेंस और कॉर्निया के, यानी कॉर्निया इधर है और लेंस इधर है, दोनों के नरिशमेंट में ये जो पानी सा है ये हेल्प कर रहा है, इसी को एक्वियस ह्यूमर बोलते हैं। और यही एक तरह से आंसू भी है, जब आपकी आंखों से तुरंत तुरंत आंसू बाहर आते हैं तो ये भी बाहर आना शुरू कर देता है और आपकी आंखें जो है आप देखना स्वेल सा कर जाती हैं इसके बिना। फिर विट्रियस ह्यूमर कौन सा होता है? ये एक्वियस ह्यूमर हो गया, विट्रियस ह्यूमर हो गया जो यहाँ पे भरा हुआ है पूरे का पूरा, ये ट्रांसपेरेंट सेमी सॉलिड होता है, जेली लाइक सब्सटेंस होता है, ये पूरी की पूरी आंख में भरा हुआ होता है। और ये करता क्या है? ये आंख की शेप को एक प्रॉपर शेप में रहने के लिए मेंटेन करता है, और जो refraction of light before it reaches the retina, तो ये रिफ्रैक्शन में भी हेल्प करता है यहाँ पे, ठीक है दोस्त। आगे देखिए, अब ऑप्टिक नर्व क्या करेगी? जितनी भी इंफॉर्मेशन यहाँ रेटिना पे बन गई, ऑप्टिक नर्व उस सारी इंफॉर्मेशन को जो कि इंपल्स बन गई, अब इंपल्स को क्या करेगी, यहां से उठा के ब्रेन तक पहुंचाएगी, ब्रेन फिर आगे उसकी इमेज बनाएगा, वही चीज है। फिर मक, ये तो हो गया ऑप्टिक नर्व का। फिर मकूला जो होता है, मकूला क्या है? Small central area in the retina that contains special light sensitive cells. इसके पास क्या होते हैं? स्पेशल लाइट सेंसिटिव सेल्स होते हैं, and allow us to find details clearly. ये हम इसके अंदर क्या है, ये जो है ये मकोला है, ये रहा। रेटिना के ऊपर एक स्मॉल सा एरिया होता है जिसको मकोला लुटेला बोलते हैं, मकोला लुटेया। तो ये जो है ये आप इतना ज्यादा सेंसिटिव होता है स्पेशल लाइट्स के लिए कि ये आपको एकदम फाइन फाइन बारीक बारीक डिटेल्स में भी देखने में हेल्प करता है कि आपको एकदम बारीकी से पता लग जाता है कोई भी चीज होती है तो वो किसकी वजह से हो रहा है, आपका मकूला लुटिया की वजह से हो रहा है।
आगे बढ़ते हैं डिफेक्ट्स इन आईज। देखिए अब आंख के अंदर जैसे मैं अपने ही बता देता हूं, मेरे को मायोपिया है। मायोपिया का मतलब होता है कि मैं पास की चीज तो देखता हूं, मैं दूर की चीज नहीं देख सकता, इसीलिए इसको बोलते हैं near sightedness. Near sightedness, sight मतलब देखना, नियर साइटेडनेस मतलब पास का मैं देख सकता हूं बिना चश्मे के भी, लेकिन जो दूर हो जाएगा तो वो मेरे को ब्लर दिखने लग जाएगा। तो उसके लिए मैं क्या करूंगा, यहाँ पे लेंसेज लगाऊंगा। आप देखिए कि इस चीज सब ब्लर ऑब्जेक्ट के लिए आप लेंसेज लगाएंगे, सिंपल सी बात है। इसको करेक्ट कैसे किया जा सकता है, कनकेव लेंस के थ्रू किया जा सकता है। आपको मैं यहां पे बताता हूं थोड़ा सा। आप देखो कि सपोज कीजिए मायोपिया है, तो मायोपिया में क्या है, अगर आपकी इमेज यहाँ पे कनकेव लेंस है ना, आप देखो यहां से रोशनी आई और आपकी इमेज ना कुछ ऐसी बननी शुरू हो गई रेटिना पे, ए ऐसी। अब ये देखिए ये ब्लर इमेज बना रहा है। इमेज कब अच्छी बनती है, जब इस तरह से, इस तरह से जो है या कोना बन जाए ना तो इमेज अच्छी बनेगी, लेकिन यहाँ पे कोना नहीं बना, ये इस तरह से हो गया। अब क्या होगा, यहाँ पे अगर आपकी आंख के आगे एक लेंस लगा दिया जाए जो कि कौन सा है, कनकेव लेंस है। कनकेव लेंस कुछ ऐसा होता है। अब यहां पे जब आता है ना तो ये क्या करता है, ये रिफ्रैक्ट कर देता है, जो भी लाइट यूं पास करेगी ना उसको यूं को कर देगा, तो यूं कर देगा तो फिर वो यहां के ऐसे आ जाएगी, यहां पे भी ये ऐसे आ जाएगी, तो ये आगे जाके फिर क्या मिल जाएंगी। ठीक है दोस्त, आपको अगर नहीं समझ में आया तो मैं दोबारा बता देता हूं एक बार आपकी खुशी के लिए। दो लाइट की रोशनियां इस तरह से आई और वो इस तरह से मिली यहां पे, तो ये आगे मिल गई, ये पीछे इमेज पूरी नहीं बना पाई। लेकिन अगर एक <clears throat> ये जो लेंस है ये आ जाए तो ये क्या करेगा, ये जो रोशनी ऐसे जा रही है ना इसको थोड़ा ऐसे कर देगा, ऐसे कर देगा तो ऐसे, और इधर वाली को भी ये जो ऐसे जा रही है इसको और ज्यादा ऐसे कर देगा, है ना, ये जो ऐसे जा रही है ना इसको ऐसे को कर देगा, तो इसको भी क्या कर देगा, ऐसे को कर देगा। तो ये दोनों आपस में कहीं यहाँ पे मिल जाएंगी, आपस में मिलेंगी तो फिर क्या है कि वहां पे एक क्लियर इमेज बनना शुरू हो जाएगी। सेम जो इसके दूसरा केस होता है हाइपरमेट्रोपिया, उसमें उल्टा होता है। उसमें क्या होता है कि यूं लाइट गई, सॉरी यहां लेंस लगा हुआ है ना, तो यूं लेंस के अंदर लाइट गई तो वो जो इमेज बनानी शुरू कर देता है वो पीछे को बनानी शुरू कर देता है। पीछे को बनानी शुरू करेगा तो यहां पे हम क्या लगा देंगे, कन्वेक्स लेंस लगा देंगे। तो कन्वेक्स लेंस जो ऐसे हो रहा है ना उसको ऐसे को कर देगा, ऐसे, ठीक है। तो ये क्या करेगा, इसको ऐसे कर देगा, फिर यहां से भी लाइट आई तो इसको ऐसे कर देगा, तो यहां पे क्लियर इमेज बनना शुरू हो जाएगी इस डॉट पे। ठीक है, क्या आपको ये चीज समझ आ रही है? ये आपने किसका इलाज कर दिया, आप हाइपरमेट्रोपिया का इलाज कर दिया। तो यहां देखिए हाइपरमेट्रोपिया क्या होता है, फार साइटेडनेस, दूर का साफ दिखाई दे रहा है, पास का दिखाई नहीं दे रहा, उसके लिए ये इलाज होता है। इसके अंदर कौन सा लेंस यूज हो जाएगा, जैसे उसके अंदर कनकेव हुआ है तो इसके अंदर क्या हो जाएगा, कन्वेक्स लेंस यूज हो जाएगा। यहां लिख लीजिए कहीं भी, अच्छा लिखने की जरूरत नहीं है, ये लिखा हुआ कन्वेक्स लेंस इसके अंदर यूज होता है। I hope कि ये भी आपको समझ आया होगा हाइपरमेट्रोपिया, यानी कि दूर का तो दिखाई दे रहा है, पास का दिखाई नहीं दे रहा है। ये यूजुअली बुढ़ापे में आता है, जब ये जो सिलियरी मसल्स है ना ये वीक हो जाती हैं तो आपका लेंस ऊपर नीचे हो जाता है, तभी ऐसा हाइपरमेट्रोपिया का केस आना यूजुअली शुरू होता है, यूजुअली, ठीक है। बाकी तो एक्सेप्शन आर ऑलवेज there. फिर एस्टिग्मेटिज्म क्या है? ये एक ऐसा डिफेक्ट है जिस विजन के अंदर, जिसके अंदर क्या होता है, इमेजेस जो है ना प्रॉपरली फोकस हो ही नहीं पाती है रेटिना में, ना तो आपको उसकी लेंथ ना उसकी ब्रेड्थ आपको प्रॉपरली उसमें विजिबल सही से हो नहीं पाती है। उसका कारण ये है कि जैसे ये मान लीजिए कि ये लेंस है, तो ये लेंस अगर ऐसा होना था ना, तो सपोज कीजिए ऐसा ना हो कि ये लेंस कैसा हो गया, ऐसा अंडाकार हो गया। अंडाकार होने की वजह से क्या है कि एस्टिग्मेटिज्म आपको पैदा हो गया आपकी आईज में। तो अब इसको क्योर कैसे किया जा सकता है? इसको क्योर किया जा सकता है सिलेंड्रिकल लेंसेज से। किससे? सिलेंड्रिकल ग्लासेस से। फिर ऐसे ही आप देखिए कि एक बीमारी और हो सकती है व्यक्ति को, वो होती है कैटरेक्ट। आपने सुना होगा कि आंख में मोतिया उतर आता है या फिर आंख में जाला आ जाता है, उसको क्या बोलते हैं, आपको ब्लर विजन होनी शुरू हो गई, इसका मतलब है वो क्या हो गया, कैटरेक्ट हो गया। तो वहां पे डॉक्टर क्या करेगा, आपकी आंख के लेंस को चेंज करता है। किसको चेंज करता है? लेंस को, क्योंकि इससे आपकी आंखों की रोशनी भी जा सकती है। तो वो लेंस को चेंज कर देगा तो सारे का सारे जो है जाला जुला कुछ नहीं आएगा, फिर एकदम नया लेंस लग गया, क्लीन लेंस लग गया, तो कोई दिक्कत नहीं आएगी, जाला जुला आएगा ही नहीं उसके अंदर। फिर आप देखिए ग्लूकोमा। ग्लूकोमा में क्या होता है, ये एक ऐसी डिजीज है जिसके अंदर इंट्राओकुलर प्रेशर जो है ना वो बढ़ जाता है। जब आपका यहाँ पे प्रेशर बढ़ गया तो वो अगर बहुत ज्यादा प्रेशर बढ़ जा रहा है तो ये जो नर्व है ना, ऑप्टिक नर्व, अगर उसने इसको डैमेज कर दिया, ये जो है ग्लूकोमा में ये अक्सर होता है कि इसमें परमानेंट विजन चली जाती है। कैटरेक्ट में तो फिर बचाई जा सकती है, लेकिन ग्लूकोमा में कोई भी माइकलाल आपकी विजन को बचा नहीं सकता। क्यों नहीं बचा सकता? जैसे ही इस आंख के अंदर इंट्राओकुलर प्रेशर बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा, तो अगर इसने प्रेशर बढ़ने की वजह से आंख में ये जो ऑप्टिक नर्व है ये टूटी या इसके अंदर खराबी आई, तो आपका देखिए कि यहां पे रेटिना पे कितनी भी इमेज बनती रहे वो ऑप्टिक नर्व के थ्रू ब्रेन तक जाएगी नहीं। अगर ब्रेन तक वो चीज गई नहीं तो आपकी हमेशा के लिए वो आंख की रोशनी चली गई। ये सबसे बड़ी इसके अंदर समस्या है कि इसके अंदर ग्लूकोमा में। हो गया कंप्लीट क्या? जी हाँ, ठीक है। तो ये आपने आज पढ़ लिया पूरे का पूरा आईज को। I hope कि आपको समझ आया होगा। आईज के अंदर मैंने उसकी डिजीज भी कवर कर दी और थोड़ा थोड़ा लेंसेज के बारे में बता दिया। लेंसेज के बारे में बहुत ज़्यादा डिटेल में जानना तो फिर वो फिजिक्स में हमें जानना पड़ेगा, लेकिन मोटे तौर पर हमने बता दिया। और एक एक आई के पार्ट को भी कि प्यूपिल क्या होता है, अगर आप बाहर धूप से एकदम से शेडो वाले एरिया में अपने रूम में आएंगे तब क्या होगा, सिनेमा हॉल में जाएंगे तब क्या होगा, ऐसी ऐसी कुछ कुछ चीज़ें मैंने आपको यहाँ पे बताई कि प्यूपल कैसे बड़ा हो रहा है, कैसे छोटा हो रहा है, क्या उसके यूज़ हैं, लेंसेज कौन कौन से यूज़ कर रहे हैं हम, जो डिजीज़ हो रही है उनको क्योर करने के लिए कौन से लेंसेज को इस्तेमाल कर रहे हैं, डिजीज़ के टाइप कौन कौन से हैं, क्या क्या प्रिकॉशन मेजर्स हैं, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हमने इसके अंदर सीख ली हैं। I hope कि ये पूरे का पूरा सेशन आपको समझ आएगा। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care, see you, love you all.